देश में महामारी ने विक्राल रूप धारन कर लिया है जहां भी देखें बस एम्बुलेंस सडकों पर दोड़ती होई नजर आती हैं और हस्पिटल से लेकर शिम्शान और करोना महामारी ने पुन रूप से कबज़ात किया हुआ है शिम्शान में लंबी लंबी अम्बुलेंसों की कतारे और अनकिन जलती चिताएं देखने को मिलती है हमें यह कहने के लिए मजबूर करती हैं कि हमें हमारा होसला और घोसला किसी प्रस्तीती में नहीं छोड़ना चाहिए हो सकते हैं एक प्रसीती में घोसला छोड़ना पड़े तो छोड़ सकते हैं प्रंतु होसला नहीं छोड़ना चाहिए जिन लोगों ने अपना होसला हिम्मत छोड़ा वो कहां पहुंच गए यह जानने के लिए देखते हैं गडगंगा विरिज घाट मीनी हरिद्वार तीर्थ इस्तल से हमारे वरिष्ट सुनवादाता सत्य वेर सिंग की रिपोर्ट लेकिन अभी हम आपको बता दें लेकर बता दे हम आपको कि जो लेगे लेने चाहता कि आप ऐसे लेकिन हम एक बात आपको बता दें कि दो चीजों पर विशे जिहान दिया जाए एक तो होसला ना चोड़ा दूसरा ना चोड़ी अब होसले की बात रही है रही कि जब तक आपको अपना होसला नहीं चोड़ेंगे तो आपको करोनों के बाप भी ने लेकर जाएगा पहली दूसरी बात भूसला तो मजबूरी में लोगों को छोड़ना पड़ता है और वो क्योंकि इस समय इसलिए चोड़ना पड़ता कि जो आजकल दो रोटी कमानी है तो बिल्कुल भूसला चोड़ जाना पड़ेगा और लेकिन फिर भी नेसलेंट भी चाहता कि जब तक भूसल है आपके अंदर तागत है आपके इमिनिटी ओलेडी आपके तागत है आप अपने प्रोइनों केवन अपने ही दो अपने ही अंदर के जो आपके अंदर इससे में जो हिम्मत है होसला है उसी से मार सकते हैं अदरवाज कोई चीज नहीं है ठीक है दवाई लेते रहें यह व पिछित्तितिति हो जाते हैं कि दिने करोणा हो गिया और क्या होगा कि लेकिर वह करोणा सिर्क नाशनी रही है कि अल्टीय क्या होता है कि अपने हैं को सरेंडर कर देता ऑगराज़द सुर्दैने कब एक होगा हाईюсь फिर कहीं करने नहींगे इसलिए जनिते हम फिर आपको कहते हैं कि आप खिर्टा करके मोचला भूचला दोनों को छोड़ने की कोशिश ना करें नेशनलेंगे उसे सजबीर सिंग ब्रजगाट दूंगा नगरी